हेलो ट्रेडर्स, हमने आप लोगों को पांच स्टॉक्स दिए थे ट्रेड करने के लिए, जिसमें से तीन थे बाई साइड के एंड दो थे शॉर्ट सेलिंग के। हमने जो आज ट्रेड किया था कोटक महिंद्रा बैंक को ट्रेड किया था एंड शॉर्ट सेलिंग की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी कोटक महिंद्रा बैंक में मिली थी। एंड ट्रेड करने से पहले ये स्टॉक हमने दे दिया था, इसके अंदर हम लिख दिया था कि सिर्फ और सिर्फ हम लोगों को शॉर्ट सेलिंग करनी है। ये जो कैंडल भी हमने मार्क की, इसके जस्ट लो के नीचे हमें कंफर्मेशन मिले थे, क्योंकि ये हमारी आज की मास्टर कैंडल थी। इस कैंडल के नीचे हमने अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशन लिए और जस्ट डे हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। डेली टाइम फ्रेम पर जब हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर जो पैटर्न हम अक्सर ट्रेड करते हैं, जो आप लोगों को ट्रेड करने के लिए हम बोलते भी हैं, Falling Rose पैटर्न। नेकेड ऐसा नहीं है कि किसी भी स्टॉक में Falling Rose बन रहा है हम उसको ट्रेड कर देंगे। कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट्स होते हैं जो कि ट्रेड करने के लिए ज़रूरी होते हैं, वो और वो हमें देखने पड़ते हैं। कोटक हमारी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले के सारे क्राइटेरियाज को फुलफिल कर रहा था। डेली टाइम फ्रेम पर हमारा इसके अंदर जो रेफरेंस कैंडल थी, जो इंपॉर्टेंट कैंडल थी, आगे की वीडियो में आपको एक एक कैंडल के ऊपर डिस्कशन हम करेंगे। एंड स्टॉक सिलेक्शन का एक प्रोसेस, एक मेथड हम आपको बताएंगे। यहाँ पर देखिए कुछ एरिया है, ये सपोर्ट पॉइंट्स है एंड आगे की तरफ इसको कर देंगे। बाकी लास्ट ट्रेड जो हमने एग्जीक्यूट किया था पीएनबी का था, पाँच हज़ार चार सौ कुछ क्वांटिटी के साथ में ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, करीब ग्यारह ग्यारह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट था। उसमें भी जब आप देखोगे तो कुछ कॉन्सेप्ट्स आपको इससे मिलते जुलते दिखाई पड़ेंगे। हालांकि उसके अंदर ना Falling Rose था ना ही डिक्रीजिंग रोज थी। पोर्शन बुक में ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है ten thousand eight hundred seventy seven rupees and fifty पैसे का प्रॉफिट है, which is enough. One is to three point five के something, one is to three plus का आर आर रेशियो में मिला था। सो दस हज़ार कुछ का प्रॉफिट हमने इसके अंदर से बुक किया था। मार्केट ने बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया। ये जितना भी वॉर का सेशन चल रहा था कि इसराइल और जितनी भी लड़ाई वगैरह चल रही है, तो कल से थोड़ा बहुत यह था कि मार्केट डाउन साइड की तरफ में भी चांस है गिर सकती, कंटिन्यू नहीं होगा, एक या दो दिन गिरने के बाद में वापस ये अप साइड की तरफ आपको रैली दिखा सकती है। नाइन हंड्रेड फिफ्टी क्वान्टिटी के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट किया था एंड ये सारी अपने ऑर्डर्स हैं जहाँ पर एग्जीक्यूशंस वगैरह हुए थे, which is एक, एक अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूशन आज हमें कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर देखने को मिला था। हालांकि फ्राइडे को कोई भी ट्रेड हम कर नहीं पाए थे क्योंकि सेटअप ही नहीं बन पाया था, सो कोई एग्जीक्यूशन नहीं हुआ था। एंड कोटक के अंदर जो एक ख़ास चीज़ हुई उसको आगे की तरफ आगे चल करके हम डिस्कस करेंगे। सो एक अच्छा ट्रेड है आज का। जो भी बातें या जो भी पॉइंट्स हम आपको आज के दिन बताएंगे ना, उसको बहुत आराम से और इत्मीनान के साथ में सुनना। स्टॉक सिलेक्शन का जो एरिया है या जो मेथड हम देंगे स्टॉक सेलेक्ट करने के लिए, उसमें आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या रहना चाहिए, कैसे हम लोग ट्रेड करेंगे, किस तरह से हम उसके अंदर अपने आर आर रेशियो को काउंट करेंगे, एक एक चीज़ के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो ज़रूर, आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो वीडियो कुछ भी अगर आपको अच्छा लगता है, कुछ भी आप इससे सीखते हो, तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks and start करते हैं आज का वीडियो। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो। लास्ट फ्राइडे के सेशन में जो कैंडल हमारी बनी थी, सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल, फ्राइडे की कैंडल, ये हमारी रेफरेंस कैंडल थी। हम लोग सिर्फ इस सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल को मार्क करेंगे। एंड मार्क करने के पीछे का रीज़न क्या, रीज़न इन द सेंस कि ये एक तो पूरी अपनी फॉर्मेशन है, यहाँ से लेकर के ये वॉल्यूम एंड प्राइस को मिलाते हुए पूरी फॉर्म। इस फॉर्मेशन का एक जो सबसे बेसिक फ़ायदा, बेसिक बेनिफिट होता है कि हमें फोर्थ डे के लिए ट्रेंड आइडेंटिफाई हो जाता है कि हमें बाइंग करना है या सेलिंग करना है, पता चल जाता है। बट इसका यूज़ सिर्फ फोर्थ डे पर ख़त्म ही नहीं हो जाता है, हम फ्यूचर के लिए इन फॉर्मेशंस का बहुत अच्छी तरह से यूज़ करते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। पॉइंट ऑफ एक्शंस कि हमें एग्जीक्यूशंस करने कहाँ पर हैं, तो कुछ कुछ रीडिंग्स के अकॉर्डिंग और वॉल्यूम्स एंड प्राइस एक्शंस के अकॉर्डिंग हमें अपने कॉन्सेप्ट समझ में आते हैं कि एक्चुअली इन फ्यूचर अगर हमें कोटक को ट्रेड करना है तो यहाँ पर हम लोग कैसे ट्रेड करेंगे। फिलहाल ये सब आगे की चीज़ें हैं। यहाँ पर सबसे पहले तो देखिए Falling Rose पैटर्न बना, जिस वजह से हमें इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करनी थी। हमारी आज की जो रेफरेंस कैंडल थी, जो इंपॉर्टेंट कैंडल थी, वो थी ग्रीन वाली कैंडल। अभी सिर्फ ग्रीन वाली कैंडल, इस कैंडल के अकॉर्डिंग क्या देखना था कि जैसे ही प्राइस हमारी इस कैंडल के नीचे कंफर्मेशंस दे रहा है या फिर इस कैंडल के ऊपर भी, ऊपर इन द सेंस कि मान लीजिए हमें एक पर्टिकुलर पॉइंट है, लाइक ये एक एरिया हमें इसके नीचे शॉर्ट सेलिंग करनी है, यहाँ पर बन रहे हैं मेरे सपोर्ट पॉइंट्स।
इसको हम
सपोर्ट ब्रेक करने से पहले के कंफर्मेशंस कैसे होते हैं कि प्राइस में चांसेस बढ़ जाते हैं कि वो अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर देगा। तो ये चीज़ हम कैसे पता करते हैं? आज आप देखोगे कि सात सौ तीस पॉइंट टू ज़ीरो, one seven three zero point two zero, यहाँ इसके नीचे हमें शॉर्ट सेलिंग करनी थी, बट लोअर टाइम फ्रेम पर आप देखोगे जाकर के तो यहाँ पर हमने पहले ही ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया था। जैसे कि अभी हम आपको दिखाते हैं, ये जो ग्रीन वाली अपनी कैंडल बन रही थी, इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे ही अपनी शॉर्ट सेलिंग थी। यहाँ पर जैसे ही प्राइस हमारा नीचे की तरफ गया ना, ये वाला एरिया, यहाँ पर एग्जीक्यूशंस हुए थे। और आप देखोगे कि ये जो ब्लैक वाली लाइन है ये डेली टाइम फ्रेम से सीधे मार्केट के हम लोग लेकर के आए। यहाँ पर देखिए प्राइस ने कितनी अच्छी तरह से सपोर्ट्स लिए हैं। प्राइस ऊपर की तरफ गया एंड यहाँ पर देखिए फिर ये सपोर्ट लेने लगा, नीचे की तरफ आ नहीं रही थी मार्केट, यहाँ पर इसने बहुत बार सपोर्ट लिया। हालांकि इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे हमने ट्रेड तो एग्जीक्यूट कर दिया, फिर भी थोड़ा सा रिस्क तो रहता ही है क्योंकि प्रॉपर प्राइस ने अपने सपोर्ट को ब्रेक नहीं किया है। लेकिन एक जो बड़ा फ़ायदा होता है ब्रेकआउट से पहले, अगर हम लोग ये समझ लें कि ब्रेकआउट हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस तो नहीं होते, लेकिन कुछ कुछ प्रोबेबिलिटीज़ होती हैं कि समझ में आने लगता है, प्राइस एंड वॉल्यूम्स के सिम्टम्स समझ में आने लगते हैं। जैसे कि आप ये समझिए, अगर एक रेजिस्टेंस एरिया है और इस रेजिस्टेंस पर हमें करना है शॉर्ट, तो हमें ये देखना होता है कि यहाँ पर बाइंग्स कहाँ पर और कितनी हो रही है, और अगर वो बाइंग हो रही है तो क्या बाइंग्स को प्राइस या मार्केट अप साइड की तरफ लेकर के जा रहा है नहीं लेकर। यहाँ पर बाइंग हो रही है और हमें करनी शॉर्ट सेलिंग, शॉर्ट सेलिंग करनी है, प्राइस अगर बाई हो रहा है तो फिर इसको हो जाने दो। बट ऐसा तो नहीं कि प्राइस यहाँ पर बाइंग दिखा रहा है, बट बाई दिखाने के साथ साथ प्राइस हमारा फिर नीचे की तरफ गिर रहा है, यानी कि ट्रैप कर रहा है। ये कुछ कॉन्सेप्ट हैं जिसका यूज़ हम लोग ब्रेकआउट से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए करते हैं। अब यहाँ पर जैसे मेरी important candle daily time frame पर हमने आपसे बोला कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन फ्राइडे की कैंडल का लो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वहाँ पर इसकी इंपॉर्टेंस आप समझ पा रहे होगे कि प्राइस यहाँ पर कितनी अच्छी तरह से आपका सपोर्ट ले रहा है एंड इस सपोर्ट के पास में मार्केट कैसे रुक रही है।
है ना। अब इसके नीचे टेक्निकली देखो तो आप इसके नीचे ही अपने कंफर्मेशंस लेकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, बट यहाँ पर हमने क्या किया कि इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे अपना ट्रेड, रीज़न क्या है ये करने का, आप देखिए जैसे ये ग्रीन कैंडल है, हम इसका हाई मार्क कर लेते हैं। प्राइस क्या कर रहा था, प्राइस जब जब मेरा अप साइड की तरफ ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है, इसको मिल रहे हैं रिजेक्शंस, रिजेक्शन, रिजेक्शन, रिजेक्शंस। यहाँ पर ये सबसे पहली कैंडल थी जिसने अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर दी थी, बट ये बन गया था मेरा बाइंग क्लाइमैक्स। यहाँ पर देखिए जब जब मार्केट हमारी अप साइड की तरफ जाने की कोशिश कर रही है, वॉल्यूम्स गिर रहे हैं, गिर रहे हैं। यहाँ पर अप साइड की तरफ वॉल्यूम्स नीचे की तरफ आ रही हैं। ये कुछ कन्फर्मेशंस थे। सो that हमने क्या किया कि जैसे ही प्राइस ने इस कैंडल के नीचे क्लोजिंग की, एक रिट्रेसमेंट पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया एंड जस्ट डे हाई पर अपना स्टॉप लॉस रख दिया। ये तो लोअर टाइम फ्रेम की है। अब एक हॉरिजॉन्टल लाइन हम ड्रॉ करते हैं सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर से। यहाँ पर देखिए सारी मार्किंग्स को रिमूव करते हैं, इसको मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, जब हम लोग इस एक कैंडल को मार्क कर रहे हैं तो यहाँ ब्लैक वाली कैंडल क्या कर रही है, एक सपोर्ट फॉर्म कर रही है। इसको समझना देखिए बड़ा ज़रूरी होता है। हो सकता है इन सारी चीज़ों से कुछ लोग कंफ्यूज होते हों, वो कुछ लोग कौन होते हैं या कौन हो सकते हैं, पॉसिबिलिटीज़ है कि वो जो कि प्राइजेस को बहुत अच्छी तरह से समझ नहीं पा रहे हैं, अभी भी इंडिकेटर्स में फंसे हुए हैं, अभी भी वही ट्रेडिशनल चीज़ें जो कि बहुत कॉमन है, कैंडलस्टिक पैटर्न हो गए, कोई फ्लाइंग पैटर्न कर रहा है, कोई हेड एंड शोल्डर, मतलब इन सारी चीज़ों, बहुत सतही चीज़ों पर जो भी काम कर रहा है ना, वो इन सारी चीज़ों को समझ नहीं पाएगा। एक लेवल अप साइड की तरफ आप निकल के आ गए हो, प्राइस पढ़ने की समझ आपके अंदर डेवलप हुई है धीरे धीरे, वॉल्यूम्स को एंड प्राइस एक्शंस को आप कुछ कुछ समझने लग गए हो, ऑर्डर फ्लो समझ रहे हो, एसएमसी के कॉन्सेप्ट समझ पा रहे हो, तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी। और अगर एक बार ये समझ में आ गए तो आपको किसी भी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दुनिया के किसी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस हद तक आप कवर कर लोगे अपने आप को कि हो सकते हैं आप अपना खुद का इंडिकेटर बनाओ। वो इंडिकेटर कैसा होगा, खुद से ही आप प्राइजेस को रीड करने लगोगे। ऐसा नहीं कि आपने इंडिकेटर बना दिया, यहाँ से ऐसे कोई लाइन जा रही है उड़ते हुए, फिर वो नीचे की तरफ आ रही, आप खुद से खुद ब खुद आप एक एज अ इंडिकेटर काम करोगे। तो जैसे ही हम लोग पढ़ रहे हैं, लाइक यहाँ पर समझ लीजिए कि इस रेड वाली कैंडल के लो पर बन गया सपोर्ट। अब यहाँ पर मार्केट कैसे रिएक्ट कर रही है आप पढ़िए इसको। देखिए वॉल्यूम्स कम हो रही ना, यहाँ पर वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, बट प्राइस ने बना दी एक मदर कैंडल, हाई वॉल्यूम के साथ प्राइस नीचे की तरफ टूट गया है ना। अब अगर ये नीचे की तरफ आ गया है, नीचे की तरफ इसने ब्रेकआउट दिखा दिया हाई वॉल्यूम के साथ में, तो फिर तो ये नीचे गिर जाना चाहिए ना। ये वापस से अप साइड की तरफ क्या करने चला गया, ओके। अब अगर ये अप साइड की तरफ जा रहा है तो फिर से इसके अंदर वॉल्यूम्स क्यों डिक्रीज हो रहे हैं। अब अगर इसको ऊपर निकलना तो ये ऊपर ही चला जाए ना। कुल मिलाकर के एक ब्रेकआउट हाई वॉल्यूम के साथ मार्केट कर रही है एंड ये जो रिट्रेसमेंट जोन है यहाँ पर कम वॉल्यूम के साथ प्राइस अपसाइड की तरफ जा रहा है। दैट्स वाई ये वाली कैंडल बन जाती है मेरी एक इंपॉर्टेंट कैंडल।
यहाँ से हमें क्या करना है, सिंपली हम लोग देखते हैं शॉर्ट सेलिंग। ये एक्स्ट्रा एलिमेंट्स होते हैं, अदरवाइज़ कई सारे स्टॉक्स ऐसे होंगे जिसमें आपको Falling Rose दिख जाएगा, आज के दिन डिक्रीजिंग रोज दिख जाएंगे, तो उनको क्यों नहीं ट्रेड कर दिया। उसमें ये जो इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं ये हमें फॉलो होते हुए नज़र नहीं आए, या फिर हमारे ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले के जो क्राइटेरियाज हैं ये फुलफिल होते हुए नज़र नहीं आए। I hope ये सारी चीज़ समझ में आई होगी। एक दिन में समझ में आने वाली चीज़ है नहीं। बेसिकली ये आपको कॉन्टिन्यूएशन में निरंतर अभ्यास चाहिए होगा, कॉन्टिन्यूस प्रैक्टिस चाहिए होगी इसको समझने के लिए। आप 4 घंटे या 5 घंटे सोचो कि एक ही दिन में बैठ करके हम रीड कर लें तो नहीं, आपको कॉन्टिन्यूस पढ़ना होगा। रोज़ आधे घंटे एक घंटे रीड कीजिए, बट कॉन्टिन्यू कीजिए और लाइव मार्केट में कीजिए। क्लास में क्या होता है ना, हम कभी भी आपको बैक टेस्ट नहीं कराते, ये जितने भी अटेंडीज़ हैं उनको कभी हम बैक टेस्ट नहीं कराएंगे, ना ही उनको कभी हम ये बोलेंगे कि आप डेड चार्ट्स के ऊपर प्रैक्टिस करो, या फिर चार्ट फॉर्म हो जाने के बाद में हम बता रहे हैं कि देखिए यहाँ से प्राइस हमारा ऊपर गया था, यहाँ से इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग हो गई तो ये ट्रेंड लाइन में ब्रेक हो गई और यहाँ से इसको रेजिस्टेंस मिल गया, ये सपोर्ट बन गया। अब मार्केट ऑफ हो जाने के बाद में ऑफ मार्केट सब लोग सबको सब कुछ आ जाता है। आप किसी से भी पूछ लो वो बता देगा कि कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर आज शॉर्ट सेलिंग होनी ही थी, वो बता देगा क्योंकि मार्केट क्लोज हो चुकी है। आप मार्केट स्टार्ट होने से पहले इस चीज़ को रीड करो। पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आप मार्केट स्टार्ट होने से पहले रीड करो और वो गलत हो जाए, हो जाएगा तो हो जाएगा, नेक्स्ट डे फिर से हम ट्राई करेंगे, नहीं होगा हम नेक्स्ट डे फिर से ट्राई करेंगे, एक दिन आप सही हो जाओगे। सिर्फ एक ही दिन नहीं होगा, फिर इसके बाद में क्या होगा ना कि मान लीजिए एक हफ्ते आपने प्रैक्टिस की, एक हफ्ते तक आपने रीडिंग की, 8वें दिन जाकर के आप थोड़ा थोड़ा सही हुए, 7 दिन आप गलत होते रहे, तो उन 7 दिन में जो गलतियाँ की ना उससे आपने सीखा, तब जाकर के 8वें दिन आप थोड़ा सा पॉजिटिव हुए, थोड़ा सा आपने एक सही प्रेडिक्शन लगाया। तो 7 दिन से जो आपने सीखा उसका ही रिजल्ट था ये 8वें दिन आपने एक सही रीडिंग की, 9वें दिन गलत नहीं हो गया, 9वें दिन भी आप सही हो गए। इस तरह से करते करते हम लोग फिर प्रैक्टिस में एज अ प्रैक्टिशनर आगे की तरफ बढ़ते हैं। I hope कि आप समझ पा रहे होंगे कि हम क्या क्लियर करना चाह रहे हैं या क्या कहना चाह रहे हैं। ऑफ मार्केट नहीं, जितना हो सके ना लाइव मार्केट में पढ़ो। जैसे कोटक महिंद्रा बैंक, इसके अंदर हमने कहा कि शॉर्ट सेलिंग ही करनी है, रेड कैंडल ही फॉर्म होगी डेली टाइम फ्रेम पर, तो ये कैसे, सिर्फ प्राइस को पढ़ो, समझो। कई सारे स्टॉक्स हम देते हैं जिसमें हम बोलेंगे रेड कैंडल बन जाती है, ग्रीन कैंडल, ठीक है कोई बात नहीं, जाने दीजिए। तो इस चीज़ को आपको समझना होगा और ये चीज़ हम बोल इसलिए रहे हैं आपसे क्योंकि हो सकता है आप रीडिंग करो रेड कैंडल के प्रोस्पेक्टिव से, बन जाए वहाँ पर ग्रीन कैंडल, तो डिमोटिवेट नहीं हो जाना कि यार हम तो जो कर रहे हैं सब गलत ही हो रहा है। होने दीजिए ना, वो मार्केट है, मार्केट को जो करना है वो करने दो, जो आपका काम है वो करो। आपका काम है रीड करने का, आप रीड करो। टारगेट्स के लिए हमने बिल्कुल लास्ट तक होल्ड किया, बिल्कुल लास्ट तक, यहाँ पर कहीं हम अपने एग्जिट कर पाए थे, क्योंकि मार्केट को जो सेंटिमेंट्स दिख रहे थे ना ये बहुत एक तरह का निगेटिव सेंटीमेंट था। ये नो डाउट ये अप साइड की तरफ जाएगा और इसके जो ये गैप है ना, ये गैप फिल होगा, लेकिन हो सकता है कल मार्केट आपके नीचे की तरफ थोड़ा सा मोमेंटम नीचे की तरफ दिखाए, या कल जब मार्केट ओपन हो तो वो एक साइडवे मूव दिखाए। मे भी चांसेस है कि कल मार्केट आपकी साइडवे मूव ही में, साइडवे मूव में ही रहे।
एक साइड में
तो थोड़ा सा ध्यान से काम कीजिएगा। ये तो हमारा आज का ट्रेड था, जिस तरह से हमने एग्जीक्यूशन किया और जो भी कॉन्सेप्ट थे वो हमने सारे के सारे आपको क्लियर किया। अब हम आपको स्टॉक्स को सिलेक्ट करने की और उसको ट्रेड करने की एक टेक्निक बताएं।
बाकी।
शुरुआती लेवल पर प्रैक्टिस करने के लिए इस टेक्निक का यूज़ करना, सिर्फ प्राइस एक्शन की प्रैक्टिस के लिए, बहुत हैवी क्वांटिटी के साथ में इसमें काम नहीं किया जाएगा। हालांकि जिस वेबसाइट पर हम आपको लेकर के जाएंगे वहाँ पर भी ये सारी चीज़ें आपको एज ए रिमाइंडर नोट करवा दी जाती हैं। जैसे कि देखिए, हम लोग इंट्राडे स्टॉक स्क्रीनर पर आएंगे, सॉरी इंट्राडे स्क्रीनर। यहाँ पर आने के बाद में आप इंट्राडे पर क्लिक कर देना, सबसे नीचे चले आना gain square of nine, gain square nine, ये क्लिक कर लेना इस पर। देखिए काफ़ी अच्छी तरह से इसको पहले तो पढ़ लेना आप, कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। जैसे रीड मोड लिखा हुआ है तो बिल्कुल नीचे चले आओगे पेज पर, सारी चीज़ें आपको समझा दी गई हैं। और जो चीज़ अभी हम बोल रहे थे, जैसे यहाँ पर देखिए, don't risk more than one percent, take minimum two trades, keep strict stop loss, keep monthly limit of five percent, सारी चीज़ें पढ़ लेना। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ऊपर ही आ जाते हैं। एल टी पी मतलब लास्ट ट्रेडेड प्राइस, क्लोज मतलब इसका क्लोज प्राइस। एल टी पी पर ही रहना आप, एल टी पी पर क्लिक कर देना सबसे पहले। दूसरा, इस कॉर्नर पर देखिए कुछ आपको ऑप्शंस दिख रहे होंगे यहाँ, F N O, cash, F N O, Nifty, ये सारी चीज़ें। इसका यूज़ कैसे होगा देखिए, ये तो कैश सेगमेंट के स्टॉक्स आ जाएंगे आपके पास, बहुत सारे स्टॉक्स आ जाएंगे, तो कैश पर तो फिलहाल नहीं जाना, आप एफ एन ओ पर रहना, एफ एन ओ पर होना। एंड यहाँ से इसके बाद में फिर आप एफ एन ओ पर क्लिक कर देना, या फिर आपको निफ्टी के स्टॉक्स चाहिए, सिर्फ निफ्टी के स्टॉक्स ट्रेड करना, तो सिंपली आप निफ्टी पर क्लिक कर देना। यहाँ पर आपको निफ्टी और एफ एन ओ ये दोनों स्टॉक्स आ जाएंगे। हम क्या रिकमेंड करेंगे आपको, निफ्टी पर ही रहना, निफ्टी के स्टॉक्स को ट्रेड करना, क्योंकि एफ एन ओ के अंदर के जो मोमेंटम होते हैं या जो वोलेटिलिटी होती है ये ज़्यादा होती है, इसको थोड़ा सा भी अवॉइड करना, निफ्टी पर रहना। यहाँ पर देखिए जो अडानी पोर्ट है आज करीब चार साढ़े चार परसेंट गिरा, पाँच परसेंट क्या। इस पर जस्ट एक क्लिक आप करोगे, यहाँ पर क्या आ जाता है, डॉक्टर रेड्डी जैसे कि one point two nine percent doctor Reddy हमने दिया था ना कि बाई करना है इसको, ये देखिए टॉप गेनर में आ गया। इसके अकॉर्डिंग, इस लिस्ट के अकॉर्डिंग ये one point two nine percent इसने गेन किया है। बाकी सारे स्टॉक फिर आपके नीचे की तरफ गिरे हैं। ये लास्ट प्राइस में हम लोग क्या कर रहे हैं, ठीक है, एक क्लिक कीजिए, जहाँ पर अडानी पोर्ट, हीरो मोटोकॉर्प, एच डी एफ सी और एम एन एम, इतने सारे स्टॉक्स आ गए। आप एक काम करना, अच्छा ये तो स्टॉक हो गया पहले। इसके बाद में देखिए यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है ना सेल लेवल, और यहाँ पर लिखा है बाई लेवल।
याद रखना, सेल लेवल आपके लिए, ये सेल लेवल जो है ये आपके लिए नहीं है। सेल लेवल का आपके लिए मतलब है बाई और बाई लेवल का आपके लिए मतलब है सेल। जो मार्केट कर रही है आपको उसके अपोजिट जाना होगा। हमेशा या बहुत ज़्यादा दिन तक हम लोग एज अ टेक्निकल एनालिसिस्ट काम नहीं कर सकते। शुरुआती लेवल पर ठीक रहता है कि हाँ टेक्निकल्स हम लोग सीख रहे हैं, सब कुछ करें, लेकिन होता है ना कि फिर ट्रैपिंग्स भी तो आती हैं। हम लोग हमेशा यही मदर कैंडल और यही आपका इंगल्फिंग और इन्वर्टेड और असेंडिंग और सिमेट्रिकल फ्लैग, तमाम तरह के triple top, double top, bottom, ये सब सीखते रहेंगे। आगे कब बढ़ेंगे? ज़्यादातर लोग तो इसी में फंसे हुए हैं। इसको जल्दी जल्दी से ख़त्म करो, क्लियर करो, फिर एक स्टेप और आगे बढ़ो। थोड़ा सा तिरछी निगाह से देखना भी तो पड़ता है। हमें मालूम है कि आप मदर कैंडल के लो के बाद में आप उसको शॉर्ट कर दोगे, हम क्यों वहाँ से बाई करके आपका स्टॉप लॉस ना ले लें? यहाँ पर हम का मतलब हम नहीं आ रहे, मेरे हम नहीं हैं यहाँ पर, वो जो कि ह्यूज क्वांटिटी के साथ में काम कर रहा है, उसको दिख रहा है कि आपका स्टॉप लॉस कहाँ लगा हुआ है, तो क्यों आपका स्टॉप लॉस नहीं लेगा? बच्चों की तरह हम लोग कब उस मदर कैंडल तक ही काम करते रहेंगे? मदर कैंडल के आगे चल करके कुछ एडवांस लेवल्स आते हैं, तब आप उसको ट्रेड करो। फिलहाल ये सारी बात की चीज़ें हैं। यहाँ पर देखिए सेल लिखा है, सेल मत करना, बाई लिखा बाई मत करना, सेल लिखा बाई कर लेना, बाई लिखा सेल कर देना, सिंपल। अडानी पोर्ट है। अब आप एक काम करो, देखो अडानी पोर्ट को एज एग्जांपल हम लोग लेंगे, अडानी पोर्ट। अब देखिए अपने पास अडानी पोर्ट का स्टॉक आ गया है, ये 4.9% ये स्टॉक गिरा है। हम लोग नेक्स्ट डे इसके अंदर बाइंग करेंगे, हम लोग इसके अंदर नेक्स्ट डे बाइंग करेंगे। बाइंग के एरिया कौन कौन से होंगे, आप यहाँ पर आ जाइए अडानी पोर्ट में, ये लिखा है ना सेल लेवल, ये आपका बाइंग लेवल है। इसको आप करो मार्क कॉपी, यहाँ पर आ गए, ये लीजिए, ये बना ना सबसे पहला एरिया ये बना आपका। इसके बाद में ये वाला पॉइंट बन गया, ये सबसे फोर्थ लेवल है ये आपका, ये वाला। अब इसके बाद में फिर आप सपोर्ट 805.14 पर, 805.14, 805.14, 15 वो ऑटोमेटिक ले लेगा, ठीक है। ये एरिया बन गया। अब इसके बाद में आप सेकंड वाला भी ले लीजिए, यहाँ पर आइए, मार्क कंट्रोल वी, हो गया। ये पॉइंट्स आपके पास निकल आए। प्राइस जब तक इसके नीचे रहे रहने दो, हमें नहीं करना है कुछ। लेकिन जैसे प्राइस 798.05, यहाँ पर थोड़ा सा बफर दे देना, बफर के कुछ छोटे से रूल्स होते हैं उनको फॉलो कर लेना। एक बार अगर आप एक लेवल से कंफर्मेशंस लोगे तो नेक्स्ट जो टारगेट होगा वो ये वाला होगा, यहाँ से कंफर्मेशंस लोगे जो टारगेट होगा वो ये वाला होगा। शॉर्ट सेलिंग करना मत, सिर्फ आपको बाइंग करनी है। हम लोग क्या मान करके इसको ट्रेड करते हैं कि स्टॉक आज 5% गिरा है, तो मे भी चांस है कि कल इसके अंदर एक पुल बैक हो, प्राइस आपका ऊपर की तरफ टर्न दे, तो थोड़ा बहुत जो रिट्रेसमेंट है वो हमें देखने को मिलेगा और उससे हम लोग थोड़ा बहुत पैसा बना सकते हैं।
फिर से यहाँ पर आइए, ये क्या लिखा है, बाई लेवल। बाई लेवल पर सबसे डाउन का यहाँ पर ये क्या है 833, यहाँ पर क्या है 833.77, 833, 833 बहुत ऊपर है, मतलब आप कहाँ चले जाएंगे इस जगह पर। तो यहाँ तो प्राइस नहीं है, जाने दो ना इसको। हमारे लिए हमारे जो काम के लेवल्स हैं वो ये वाले हैं। आप एज ए एग्जांपल कल अडानी पोर्ट को देखना, प्राइस जब तक नीचे है रहने दो, लेकिन जैसे प्राइस आपके जोन में आ जाएगा यहाँ से आप काम करोगे। और अपने एंट्रीज के कन्फर्मेशंस बहुत पक्के रखना, बहुत मजबूत कन्फर्मेशंस होने चाहिए आपके। वॉल्यूम्स और प्राइस इन दोनों को मिला करके आप ट्रेड्स एग्जीक्यूट करोगे। ऐसा ही नहीं कि रैंडमली आपने ट्रेड कर दिया। ओवरऑल जो आपकी एनालिसिस है, प्राइस को रीड करने की जो टेक्निक है वो सही लगा देना। बच्चों की तरह काम मत करना कि आपने स्टॉक सेलेक्ट कर लिया, लेवल ड्रॉ कर दिया, प्राइस ऊपर दिखा, आपने बाई कर दिया, ये तो फिर वही नर्सरी केजी वाली हरकत हो गई। आपको यहाँ से क्या हुआ ना, एक स्टॉक मिल गया, जो चीज़ अभी हमने बताई, स्टॉक मिल गया, एक लेवल मिल गया। अब यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर आओ। डेली टाइम फ्रेम पर जाने के बाद में रीड करो क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं। यहाँ पर तो आपको एक एक्सपेक्टेड लेवल्स मिल गए, एक स्टॉक मिल गया। इस तरह से फिर हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं। चलिए अडानी हो गया। इसके बाद में आप हीरो मोटो कॉर्प ले लो। सभी स्टॉक्स को मार्क करने की ज़रूरत नहीं है, आपने अडानी को जैसे मार्क किया वैसे हम लोग हीरो मोटो कॉर्प को मार्क कर लेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए जैसे लास्ट प्राइस को हमने ले लिया था, अब यहाँ पर एक क्लिक कर देना और आपके पास गेनर्स आ जाएंगे। सिंपली डॉक्टर रेड्डी जैसे अपने पास है, कॉपी। डॉक्टर रेड्डी क्या हुआ है आज के दिन, बाई। हमें क्या करना है, सेल। बाई हुआ ये, इसको ओपन कर लिया। नेक्स्ट डे के लिए हम इसके अंदर सेलिंग देख रहे हैं। अगर हमें डॉक्टर रेड्डी के अंदर सेलिंग देखनी तो यहाँ पर हम एरिया कौन सा देखेंगे अपना, ये वाला पॉइंट जो हमें बाई के लिए दिखा रहा है, हम उस एरिया का यूज़ करेंगे सेल करने के लिए। कंट्रोल सी करिए, five four three nine, five four three nine, ये वाले पॉइंट, ये अपना सेल का पॉइंट होगा। तो सबसे लो पर हमें क्या मिला, five four three nine point zero five. और आप आगे की तरफ आ जाओ तो यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस नंबर फोर जो मिलेगा double five one three point zero five, वो जीरो जीरो सिक्स से जीरो फाइव वो ऑटोमेटिक ले लेगा। समझ गए ना, ये हमारे पास एरिया निकल आया। अभी बीच के दो पॉइंट्स और होंगे, इन दोनों को आप मार्क कर लो। प्रैक्टिस करने जब आप आओगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि प्राइस एक्शन की प्रैक्टिस आपको करनी है तो कैसे करनी है, ये आपको खुद से निकालना पड़ेगा। बैठे बैठे रहने से काम नहीं चलेगा कि आप डे बाय डे थोड़े दिन आपने स्टॉक पर प्रैक्टिस की, फिर बाद में आपने सेगमेंट चेंज कर लिया, इधर उधर करते रहोगे तो फिर वो मंकी जंप हो जाती है एक तरह से। हाथ कुछ नहीं आएगा लेकिन दौड़ भाग बराबर होगी आपकी, ब्रोकरेज आपकी बराबर जाएगी लेकिन कर कुछ नहीं पाओगे। यही होता है लास्ट में। आप करते रहो ऑप्शन ट्रेडिंग, आप करते रहो एक लॉट में काम, आप करते रहो, आप बनाते रहो बहाने कि आपको मूव नहीं मिल रहा है, हमें मिल रहा है। जो स्टॉक हम ट्रेड करने के लिए दे रहे हैं अपने प्राइवेट ग्रुप में भी दे रहे हैं, जो पब्लिक ग्रुप में दे रहे हैं, सब में मिल रहा है मूव। अगर हमारे पास वो स्टॉक आ रहा तो वो आपके पास भी आएगा।
ये तो गनीमत है कि हम सिर्फ निफ्टी फिफ्टी के और एफ एन ओ के स्टॉक्स के अंदर काम करें। हमने अभी तक कैश सेगमेंट के बहुत कम स्टॉक्स हैं जिसको हाथ लगाया है। आप एनसीसी को उठा के देख लो, निफ्टी और बैंक निफ्टी क्या मूव करेगा जितना एनसीसी मूव कर जाएगा। सिर्फ ट्रेड करना है आप कर जाओगे, कोई भी स्टॉक उठा लो आप काम कर जाओगे। रिस्क और मनी को मैनेज करते हो। मेरा एक सिंपल सा कहना है, जब तक आप दस रुपये का बिजनेस संभाल नहीं पाओगे तब तक आप सौ रुपये का भी बिजनेस संभाल नहीं पाओगे। बहुत छोटे शब्दों में हमने अपनी बात कही है। अगर आप एक हज़ार रुपये का बिज़नेस चला नहीं पा रहे हो तो फिर आप दस हज़ार रुपये का भी बिज़नेस चला नहीं पाओगे। ज़रूरी है कि हज़ार रुपये के बिज़नेस को स्टार्ट करके ख़ुद को पहले उसके अंदर हम प्रॉफिटेबल बनाएं, फिर हम दस हज़ार से हो जाएंगे। कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट थोड़ी ना लगाना है। तो क्यों हम जानबूझ करके बेवकूफ़ बनने के लिए हम दस हज़ार रुपये को डाल देते हैं अपने उस बिज़नेस में, जबकि पता है कि हमसे संभलेगा नहीं, नुकसान ही कर देंगे हम। करो आप नुकसान, खुद से समझो। आपको अगल बगल जब आप सोशल मीडिया पर देख रहे हो तो अगल बगल आपको इन सारी चीज़ों के ऊपर कोई डिस्कस करता हुआ दिखेगा ही नहीं। भले ही आपसे कोई भी तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार की फीस ले ले, लेकिन इन सारी चीज़ों के ऊपर कोई डिस्कस करता हुआ दिखेगा ही नहीं। जो काम की चीज़ें जिससे आपको बेनिफिट होगा, पहले खुद को प्रॉफिटेबल बनाओ, उसके बाद में फिर सेगमेंट्स चेंज करो। यहाँ पर देखिए तीन लेवल बन गए हमारे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंस नंबर टू भी ड्रॉ कर देंगे। इससे और ईजी क्या होगा ट्रेड करने के लिए, यहाँ पर थोड़ा सा बफर दे देंगे हम। कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पर बहुत सारे आपको ओपन इंटरेस्ट दिख जाएंगे, या open interest in the sense कि कई सारे ऑर्डर्स आपको इस एक प्राइस पर दिखेंगे, कई सारे ऑर्डर्स। तो प्राइस क्या करेगा, यहाँ पर आया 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 और टच नहीं करेगा, यहाँ से सीधे नीचे गिर जाएगा। तो इसलिए हम थोड़ा सा बफर दे देते हैं, बीस पैसे, पचास पैसे का, एक रुपये का, वो स्टॉक वैल्यू के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा बफर हम दे देते हैं। जैसे कि यहाँ पर है डबल लाइन डाल दिया करिए। यहाँ पर अभी हम कुछ देख रहे हैं, सिर्फ नेकेड आई से सिर्फ हमने डबल लाइन कर दी है। आप देखो कि आगे क्या होना है, इसके आधार पर तय होता है कि पिछले सेशंस में क्या हो चुका है इन लेवल्स पर। आप देखो कोई भी एक डेट उठा लो रैंडमली, कोई भी डेट, यहाँ पर देखिए हमें क्या पता कि थर्ड ऑफ अक्टूबर को डॉक्टर रेड्डी ने पर्टिकुलर एक लेवल पर क्या किया। हमने तो सिर्फ आज के अकॉर्डिंग अपने लेवल मार्क कर लिए। ये इतने स्ट्रॉन्ग लेवल्स होते हैं कि अगर आपने इनको मास्टर कर लिया तो बहुत पैसा आप इससे बना लोगे, काफ़ी सारा पैसा आप इससे बना लोगे। लेकिन बस यही है, मन में किसी तरह का कोई वहम नहीं होना चाहिए। वहम इन द सेंस कि बस हाँ हो जाएगा तो बहुत आसान है, हम कर लेंगे, या चीटिंग नहीं होनी चाहिए, खुद से चीटिंग नहीं। आप इन लेवल्स का यूज़ करोगे कैसे, ये पहले क्लियर कर लो क्यों इसका यूज़ कर रहे हो आप, प्राइस एक्शन को पढ़ने के लिए, ना कि बहुत सारा पैसा बनाने के लिए, प्रॉफिटेबल होने के लिए। बाद में ऑटोमेटिक आप हो जाओगे, लेकिन पहले लेवल्स को प्रैक्टिस कर लो, प्राइस एक्शन को समझ लो, थोड़ा बहुत अपनी एजुकेशन पर इन्वेस्ट करो, पढ़ो, समझो, बुक्स पढ़ो। यहाँ पर देखिए प्राइस यही आया, यहाँ से फिर से नीचे की तरफ गिर गया।
एक लेवल तोड़ करके डायरेक्ट नीचे, यहाँ से देखिए एक लेवल तोड़ करके फिर से नीचे बन गया ना रेजिस्टेंस, एक लेवल ब्रेक किया, अगेन देखिए नीचे, और नेक्स्ट डे यहीं से ये अपसाइड की तरफ चला गया। क्लियर है? हमने आपको डॉक्टर रेड्डी के एक गेनर और एक लूजर स्टॉक बता दिया, जिसमें हमें बाइंग करना, जो गेनर उसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करेंगे और जो हमारा लूजर उसके अंदर हम बाइंग करेंगे। इस तरह से हम लोग अपने पास यहाँ से आप टॉप के 4 स्टॉक्स ले लो, 5-6 मत लीजिए क्योंकि फिर उतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आगे आपको बढ़ती चली जाएंगी। तो यहाँ पे आप 4 से 5 स्टॉक्स ले लो, गेनर और लूज़र ले लो, और उन स्टॉक्स पर अपने लेवल्स ड्रॉ करके उन्हें ट्रेड करो, आपको मज़ा आएगा। लेवल्स मिल गए, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हो गया, आपके पास स्टॉक आ गए, कि पॉइंट ऑफ एक्शन जो आपका होगा वो आपके पास आ गया, और क्या चाहिए ट्रेड करने के लिए। अब सिर्फ बचती है तो आपकी प्रैक्टिस और एक सही डिसीजन लेने की जो टेक्निक होती है, एक सही डिसीजन मेकिंग आपका जो प्रोसेस होगा वो चाहिए होगा। क्लियर है ना? इससे आसान और कुछ नहीं हो सकता। बेचारा एक ही बैंक निफ्टी का एक ही निफ्टी का चार्ट है, आप उसको कितना ट्रेड करोगे एक दिन में वो कितना चल जाएगा। हज लाखों लोग रोज़ एक्सपेक्टेशन लेकर के आते हैं कि ये आज इतना इधर हो जाएगा, आज उधर हो जाएगा। वो बेचारी एक निफ्टी का चार्ट वो कितना ही चल जाएगी, कितना चलेगी। गवर्नमेंट को भी उसी से कमाना है, ब्रोकर को भी उसी से कमाना है, ट्रेडर को भी उसी से कमाना है, जो आपके बिग प्लेयर्स हैं उनको भी उसी से कमाना है, जो आपके बैंक्स हैं उनको भी उसी से कमाना है, जो फंड मैनेजर्स हैं उनको भी उसी, सबको तो कमाना है। <laughs> स्टॉक मार्केट को बैंक निफ्टी मार्केट बना दिया गया है, स्टॉक मार्केट को निफ्टी मार्केट बना दिया है, उसको ऑप्शन मार्केट बना दिया है। स्टॉक मार्केट से स्टॉक्स तो गायब ही हो गए। कुल मिलाकर के सबसे पहले खुद को एक लेवल तक पुश करो, खुद को एक लेवल तक ट्रेन करो, तब फिर दूसरे सेगमेंट में जाओ और काम करो, आपको तब फिर रियलिटी पता चलेगी एक्चुअली मार्केट में फिर कैसे काम हो, इससे फिक्स इनकम कैसे निकलती है। फिर आगे चल करके आप इसके स्विंग्स देखोगे, स्विंग ट्रेड्स करोगे, पैसा बनेगा। स्विंग ट्रेड में आपका तो लॉस होगा ही नहीं। बहुत कम ट्रेड्स ऐसे होते हैं कि स्विंग ट्रेड में वो साइडवे हो जाए, आपको लॉस करवा दे। स्विंग ट्रेड में अक्सर आपको प्रॉफिट ही होगा। चलिए आज के लिए फिलहाल हम इतने ही रखते हैं एंड अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में अपना। जो भी स्टॉक्स वगैरह होंगे आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, बहुत सारे स्टॉक ऐसे होते हैं जो कि हम ग्रुप में शेयर कर देते हैं। So thanks, good bye and we will meet again.